स्क्रीन पर एक वीडियो देख रहे हैं आप। इस वीडियो में रूसी प्रतिनिधि हैं UNSC में। ये निकलते हैं, आते हैं और बड़े गुस्से में ये कह के जाते हैं कि आखिरकार पश्चिमी दुनिया अपनी मनमानी चलाती है। अब हुआ क्या है, इजराइल और हमास के युद्ध में UNSC में रूस का एक प्रस्ताव रिजेक्ट कर दिया गया। अब रिजेक्ट क्यों किया गया उसका कारण जानेंगे आप तो आपको भी लगेगा कि हाँ, इसे रिजेक्ट होना चाहिए। तीन देश यहाँ एक बड़ा गेम खेल रहे हैं, ईरान, रूस और चाइना। वहीं इस गेम की दूसरी तरफ खड़े हैं अमेरिका, भारत, इजराइल और इन तीन तीन देशों के बीच में फंसा हुआ है यूएई, सऊदी अरब और फिलिस्तीन। जानेंगे आखिर UNSC में ऐसा क्या हुआ है और भारत के लिए भी ये बेहद महत्वपूर्ण क्यों है। और जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ चाइना ने, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, अपने लोगों को कहा इजराइल से निकलना है तो खुद टिकट खरीदो और निकलो। इतना निर्दयी क्यों हो रहा है चाइना? जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इस वक्त इजराइल और गाजा की लड़ाई की बात करें तो अभी तक कहा जा रहा है कि जमीन पर कार्रवाई शुरू नहीं हुई है, लेकिन लगातार एयर स्ट्राइक हो रही है। और इन सब के बीच में जो उत्तरी इलाके के लोग हैं, स्क्रीन पर आप मैप देख रहे हैं, वहां पर उन्हें कहा जा रहा है कि आप दक्षिणी इलाके में आ जाइए। पूरे बॉर्डर के पास में तीन लाख से ज्यादा सेना इजराइल की खड़ी है। अब किसी चीज का वेट हो रहा है जिसके बाद यहाँ पर एक्शन शुरू हो सकता है। इजराइल भी ये समझने की कोशिश कर रहा है कि क्या-क्या चीजें आगे हो सकती हैं और कैसे-कैसे तैयार रहना है। कहा जा रहा है लेबनान से लगते अपने बॉर्डर को इजराइल खाली करा रहा है ताकि अगर दोनों तरफ से हमले हो गए तो उन हमलों को संभालने के लिए इजराइल पहले से तैयार हो, क्योंकि हिजबुल्लाह के इस युद्ध में शामिल होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। ऐसी परिस्थिति में भारत भांप चुका है कि हो सकता है यहाँ लड़ाई थोड़ा बड़े लेवल पर बढ़े। ऐसे में भारत ने अपना ऑपरेशन अजय शुरू किया और अपने नागरिकों को निकालना शुरू कर दिया, क्योंकि एक बार जब बहुत गहरा युद्ध शुरू हो जाएगा तब बहुत मुश्किल हो जाएगा अपने नागरिकों को निकालना। भारत ने तो अपने नागरिकों को निकालना शुरू कर दिया, पर चाइना, चाइना अभी अपने नागरिकों को नहीं निकाल रहा है। स्क्रीन पर साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, जिस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि चाइना के दिमाग में है कि जब तक बड़े-बड़े शहरों में नहीं फैल जाता है इजराइल के, तब तक निकालने का कोई मतलब नहीं है। अभी यहाँ पर आसानी से चाइनीज लोग रह सकते हैं। एक दूसरा आर्टिकल देखिए, जब चाइना के लोग अंदर से डर लग रहा होगा, वो भी बेचारे ये कह रहे होंगे मुझे निकालो, मुझे निकालो, देखो दुनिया के देश आकर अपने लोगों को निकाल रहे हैं। तो चाइना ने कहा है अपना टिकट खुद खरीदो और खरीद कर अभी तक हमारी वायु सेवा जारी है, पकड़ो प्लेन और आ जाओ यहाँ। हालांकि चाइना के लोगों को ये बहुत बुरा लगा होगा, क्योंकि जिस तरीके से दुनिया भर के देश अपने नागरिकों को निकाल रहे हैं, चाइना अभी सीरियस बिल्कुल नहीं दिख रहा है इस मामले में। हो सकता है चाइना को यकीन हो कि इजराइल के अंदर अब कुछ नहीं होने वाला है या फिर उसके नागरिक सुरक्षित हैं। वैसे आपको बता दें, कहा जाता है कि इस पूरे हमास के कांड में चाइनीज नागरिक भी मारे गए हैं और ये भी कहा जाता है कि कुछ लोग बंधक हो सकते हैं हमास के पास चाइना मूल के। अब चाइना यहाँ पर क्यों नहीं एक्शन ले रहा है वो तो चाइना की सरकार जाने, लेकिन चाइना के विदेश मंत्री इस वक्त घूम घूम कर दुनिया भर में संदेशा जरूर दे रहे हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए जिसमें कहा जा रहा है कि वांग यी के द्वारा, जो इनके विदेश मंत्री हैं, कि कोई भी आदमी अपनी सिक्योरिटी आम नागरिकों की हत्या करके नहीं तय कर सकता है, ये चाइना कह रहा है। सुनकर एक बार को आश्चर्य हो रहा है, बड़े धर्म की बात कह रहा है ये। वांग यी ने ये बातें कही है एंथनी ब्लिंकन से, अमेरिकी विदेश मंत्री से, और कहा है कि देखो इजराइल फिलिस्तीन का जो ये विवाद है, इस विवाद में मिलिट्री का इस्तेमाल करना सही नहीं है, क्योंकि इससे एक जहरीला वातावरण तैयार होता है और कुछ भी नहीं होता है। वहीं जहां चाइना एक तरफ ये कह रहा है, और सिर्फ इतना ही नहीं, चाइना के जो राजदूत हैं वो मिडिल ईस्ट जा रहे हैं मुलाकात करने। स्क्रीन पर आप देखिए, चाइना आपको यहाँ बहुत एक्टिव दिख रहा है। चाइना जहाँ यहाँ एक्टिव दिख रहा है, वहीं रूस UNSC में एक प्रस्ताव लेकर आता है। जहाँ रूस एक प्रस्ताव लेकर आता है, वहीं ब्राजील भी एक प्रस्ताव लेकर आता है। दोनों का प्रस्ताव एक दूसरे के विरोधी में है और रूस का प्रस्ताव रिजेक्ट हो जाता है। ये एक मीडिया है जिसने छापा कि देखो रूस कह रहा था मानवीय सहायता देने के लिए, लेकिन UNSC ने रिजेक्ट कर दिया। लेकिन एक दूसरी मीडिया है जिसने डिटेल में छापा कि आखिर हुआ क्यों, क्यों रिजेक्ट कर दिया गया और क्यों यूएन से जब निकले रूस के प्रतिनिधि तो बहुत ज्यादा गुस्से में थे। रूस के इस रिजोल्यूशन को इसलिए रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि यहाँ पर कहीं भी हमास का नाम नहीं था। अब ब्राजील का क्या होगा, तो ब्राजील का प्रस्ताव मुझे उम्मीद है पास हो जाएगा। रूस के प्रस्ताव को देखेंगे, जो ये पॉइंट दिए हुए हैं, सात पॉइंट दिए गए हैं। रूस के प्रस्ताव को अगर आप देखेंगे तो ये रूस के प्रस्ताव हैं, जिस रूस के प्रस्ताव में ये कहा जा रहा है कि तुरंत से मानवीय सहायता पहुंचनी चाहिए, सीज फायर होना चाहिए। दूसरा इन्होंने कहा किसी भी तरीके के आम नागरिकों पर हिंसा नहीं होनी चाहिए। तीसरा इन्होंने कहा जितने भी बंधक हैं उन्हें रिलीज कर दिया जाना चाहिए। चौथा इन्होंने कहा कि हर तरह की सहायता, पानी, खाना, ईंधन, मेडिकल ट्रीटमेंट ये लोगों को मिलना चाहिए। गाजा के लिए इन्होंने चार पॉइंट कहा। गाजा में सहायता देने के लिए रूस उतावला दिखा। वैसे आपको बता दें ब्राजील का प्रस्ताव क्या है। ब्राजील का पहला नंबर पॉइंट है कि हमास ने जो ये हमला किया ये गलत किया है, हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं। दूसरा इन्होंने कहा जितने होस्टेज हैं जिनको बंधक बनाया गया है उनको बिल्कुल तरीके से सुरक्षित ट्रीटमेंट देते हुए छोड़ा जाए। तीसरा इन्होंने कहा कि सिविलियंस पर हमला हम भी निंदा करते हैं, नहीं होना चाहिए। चौथा, इन्होंने इजराइल को कहा कि आप यूएन की बात मानो और ये जो आप गाजा में एक्शन लेने जा रहे हो, लोगों को निकाल रहे हो, इसको बंद करो। पांचवा, इन्होंने कहा कि मानवीय सहायता यूएन के द्वारा जो भी है उन्हें गाजा तक पहुंचने दिया जाए, किसी तरह की कोई दिक्कत ना होने दिया जाए। छठा, इन्होंने कहा पानी, बिजली सब कुछ मिलना चाहिए, मेडिकल सप्लाई मिलना चाहिए। सातवां, इन्होंने कहा कि सीज फायर होना चाहिए। ये ब्राजील का प्रस्ताव है। ब्राजील के प्रस्ताव और रूस के प्रस्ताव में अंतर क्या था? अंतर यही दिखा कि हमास हमास का जिक्र नहीं किया रूस ने, हमास के बारे में एक लाइन भी नहीं कहा और यही बात बन गई है वजह जिसकी वजह से इस प्रस्ताव को कैंसिल कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया। स्क्रीन पर देखिए आप, चार देशों ने रूस के प्रस्ताव को साथ दिया, चाइना, यूएई, मोजाम्बिक, गबोन ने, और चार देशों ने इसके अगेंस्ट में वोट किया, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और जापान ने। छह ऐसे देश थे जिन्होंने बोला हम ना तो इधर जाएंगे ना उधर जाएंगे, इन्होंने वोट नहीं किया। नौ वोट चाहिए थे, पंद्रह मेंबर काउंसिल के हैं उनमें से, लेकिन इन्हें वोट नहीं मिला। ब्रिटेन की यूएन एम्बेसडर बारबरा वुडवार्ड ने कहा कि ये तो बिल्कुल अजीब है कि इस पूरे घटना में कहीं भी हमास का जिक्र नहीं आया। रूसी प्रस्ताव में इतना बड़ा हमला कर दिया हमास ने, लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं कहा। अब मेन इसमें रोल किसका है तो आपको बता दें, कहीं ना कहीं आईमैक ये एक बहुत बड़ा कारण है। ये कॉरिडोर बनने नहीं देना चाहता है, कोई तो है जरूर, अब कौन है ये आपको समझ में आ रहा होगा। यही वजह है कि मैंने कहा यहाँ पर दो गुट बने हैं, तीन इस तरफ हैं, तीन उस तरफ हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।